हे गाइस व्हाट्सअप पीपल, क्या हालचाल? सब कुछ बढ़िया चल रहा है, बढ़िया चल रहा है, सब कुछ बढ़िया चल रहा है, लेकिन बस हमारी पढ़ाई नहीं हो रही है। मैं कुछ चीज़ें इस वीडियो में बताने वाला हूँ paper twenty A, paper twenty B, paper twenty C से रिलेटेड। बहुत सारी वीडियोस यूट्यूब पर अवेलेबल है, लेकिन PAPER 20C से रिलेटेड कंटेंट वगैरह अवेलेबल नहीं था, ठीक है, मतलब क्लासेस वगैरह अवेलेबल नहीं थी, नोट्स वगैरह अवेलेबल नहीं थे जहाँ तक मुझे पता है। तो मैंने PAPER 20C की बुक लॉन्च कर दी है, Entrepruneurship और स्टार्टअप की कॉन्सेप्ट बुक, डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा, वहाँ से बाई कर लेना। और क्लासेस वगैरह भी मैं धीरे धीरे लेके आने वाला हूँ दिसंबर 24 एग्जामिनेशन के लिए। तो इस वीडियो में मैं दो चीज़ों पे बात करूंगा, दो तुम्हारे डाउट्स सॉल्व कर दूंगा। पहला डाउट, भाई हमने Entrepruneurship और स्टार्टअप ले लिया है, अब हमारी पढ़ाई नहीं हो रही, कैसे पढ़ना है, क्या पढ़ना है, किस तरीके का अप्रोच होना चाहिए, वो चीज़ की बात करूंगा मैं। एक चीज़ कंफ्यूज हो यार अभी भी लेके, तुम रिग्रेट तो नहीं कर रहे हो लेके कि भाई हमने ले लिया, या फिर हम PAPER 20A ले लेते तो बहुत अच्छा होता, PAPER 20B ले लेते तो बहुत अच्छा होता, या फिर हम PAPER 20C में बार बार फेल हो रहे हैं फिर भी अपने को समझ नहीं आ रहा कैसे पढ़ना है, तो वो चीज़ मैं आपको इस वीडियो में क्लियर कर दूंगा। एक चीज़। दूसरी चीज़ है, अगर कोई स्टूडेंट मेरी वीडियो बाद में देख रहा है कि भाई PAPER 20A लेना है, 20B लेना है, 20C लेना है, उसमें थोड़ी सी मैं यहाँ पे क्लैरिटी तुमको दे दूंगा इस वीडियो के अंदर। तो हम दोनों चीज़ों के ऊपर बात करेंगे। तो सबसे पहले बात करेंगे, कोई स्टूडेंट है भाई PAPER 20A लेना है, बी लेना है, सी लेना है, इसमें कंफ्यूज्ड है, तो क्या करना है उसको। सबसे पहली चीज़ मैं तुमको बता दूं यार कि अगर तुम, तुम्हारा जो दिमाग है प्रैक्टिकल चीज़ों की तरफ जाता है, मतलब प्रैक्टिकल सम करने में मज़ा आता है, है ना, तो तुम 20A की तरफ जाना, फोकस करना उस पर, तुम आराम से कर लोगे। क्योंकि भाई जो हमारा 20A है, बोले तो क्या है भाई, strategic performance management and business valuation, इसमें क्या है भाई 50-70% के समथिंग तुम्हारी प्रैक्टिकल चीज़ आती है और ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव से 30% तुम्हारा क्या आता है भाई, थ्योरी चीज़ें आती हैं। तो प्रैक्टिकल में तुम जीत जाओगे, तुम्हारा काम आराम से हो जाएगा, ठीक है। अब दूसरे टाइप के स्टूडेंट्स आते हैं जिनका थ्योरेटिकल दिमाग ज़्यादा चलता है, that means उनको थ्योरी पढ़ना पसंद है, उनको प्रैक्टिकल में इतना दिमाग नहीं लगता है, उनको थ्योरी पढ़ना पसंद है, वो चाहते हैं भाई थ्योरी पढ़ते रहो आराम से, कंफर्टेबल रहती है थ्योरी, ठीक है। दो टाइप के स्टूडेंट अपने को मिलते हैं भाई, जिसको प्रैक्टिकल पसंद है और दूसरे को भाई थ्योरी पसंद है। तो जो थ्योरी वाले बंदे हैं या फिर बंदियाँ हैं, वो PAPER 20B risk management या फिर PAPER 20C Entrepruneurship, इस पर जा सकते हैं। अब इन दोनों में भी बहुत अच्छे से मैं डेप्थ में तुमको बताता हूँ। PAPER 20B में क्या है, थोड़ी सी टेक्निकल चीज़ें हैं, टेक्निकल चीज़ भी है, प्लस आपको रटना भी है। है थ्योरी तो थ्योरी रटना तो पड़ेगा, लिखना भी पड़ेगा, थोड़ा सा टेक्निकल भी जाता है, जैसे मैथ्स वैथ्स सॉल्व करते हैं ना, थोड़ा बहुत, थोड़ा बहुत, ज़्यादा नहीं, थोड़ा बहुत, थोड़ा बहुत उस चीज़ में ये जाएगा, मतलब थोड़ा सा टेक्निकल रहेगा। PAPER 20C सबसे आसान मैं बोल सकता हूँ, क्यों बोल सकता हूँ, इसमें क्या पूरा रटना ही है, उठा के याद करो, पेपर में छाप दो, क्योंकि एज it is questions देखने को मिल रहे हैं, डायरेक्ट डायरेक्ट क्वेश्चन से मेजोरिटी पूछते हैं, 60-70% डायरेक्ट पूछते हैं, थोड़ा बहुत केस स्टडी में घुमा फिरा के पूछते हैं। तो मतलब अगर कोई स्टूडेंट है वो बिल्कुल उलझना नहीं चाह रहा है, वो चाहता है मेरे को 60 प्लस लेके आना है, 60 प्लस लेके आना है, और मेरा थ्योरेटिकल दिमाग चलता है, कौन सा थ्योरेटिकल, थ्योरी बहुत जल्दी याद होती है, रटने में मज़ा भी आता है, तो वो PAPER 20C की तरफ जाए और उसको ज़्यादा दिमाग लगाना नहीं है कि भाई उठा के याद कर लो, ये कंटेंट है इसको याद कर लो और एग्जाम में आके छाप दो, हमारा काम हो जाएगा। थोड़े बहुत केस स्टडीज़ भी होंगी, वो भी अपन निपटा लेंगे। अब इतने अपन CMA FINAL में है, इतने लल्लू थोड़ी ना है कि भाई कुछ भी नहीं कर पाएंगे, हम करेंगे, है ना।
तो उस उस केस में अपने को PAPER 20C की तरफ जाना चाहिए। और एक चीज़ मैं तुमको बता दूं, अगर तुमने डिसाइड किया हुआ है कि यार मैं एंटरप्रेन्योर बनना चाहता हूँ या फिर मैं स्टार्टअप खोलना चाहता हूँ, इसलिए मैं Entrepruneurship एंड स्टार्टअप ये सब्जेक्ट ले लूँ, है ना, तो ऐसा बिल्कुल मत करना। अगर तुम्हारा प्रैक्टिकल दिमाग चलता है तो प्रैक्टिकल की तरफ जाना, थियोरेटिकल चलता है तो ही इस सब्जेक्ट में आना, क्योंकि मैंने पूरा सब्जेक्ट पढ़ लिया पढ़ लिया जब जाके मुझे समझ आया कि साला इसमें करना क्या है भाई, रटना है चीज़ों को यार, रटना है। क्वेश्चंस आएंगे, डायरेक्ट क्वेश्चन आएंगे तो अपने को पॉइंट, हेड पॉइंट्स, उसके अंदर का की पॉइंट्स लिखना पड़ेगा। मैंने पास्ट अटेम्प्ट के क्वेश्चंस भी देखे, उसमें क्या हुआ भाई, नंबर काटे हैं, तुम head point head point head point लिख के आए, अंदर का तुमने अपने हिसाब से लिख दिया, अपना ज्ञान दे के आए हो तुम, कुछ भी कुछ भी कुछ भी, उन्होंने मार्क्स काटे हैं। तो इसलिए मैं बोलना चाहूँगा, अगर तुम डिसाइड कर रहे हो कि PAPER 20C की तरफ अपने को जाना है, और किस बेसिस पर डिसाइड कर रहे हो कि यार मेरे को एंटरप्रेन्योर बनना है, एंटरप्रेन्योर बनना है, स्टार्टअप का कीड़ा हर किसी को काटता है, है ना, अगर ये कीड़ा काट रहा है ना तो प्लीज़ एक बार रिकंसिडर करो, सोचो कि भाई जाना है कि नहीं जाना है, क्योंकि अगर थ्योरी पसंद है तो ही इन सब्जेक्ट्स में आना, PAPER 20B और PAPER 20C के तरफ, है ना, क्योंकि इसमें कंटेंट तो देखो है, अच्छा खासा कंटेंट है, रटना ही पड़ेगा, ठीक है। चलो ये हमारा डाउट हमने क्लियर किया। अब दूसरा डाउट ये कि भाई PAPER 20C मैंने ले लिया, Entrepruneurship एंड स्टार्टअप, मैं मेरे से हो नहीं रहा है, मैं कर नहीं पा रहा हूँ, स्टडी मटेरियल में इतना सारा कंटेंट है, तो मैंने क्या किया हुआ है मेरे दोस्त, एक 192 पेजेस की क्या बनाई है, एक बुक बनाई हुई है, कंसेप्ट बुक के नाम से मैंने बनाया हुआ है। 192 पेजेस के अंदर क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में मैंने वो बुक रिलीज़ कर दिया, सॉरी लॉन्च कर दिया, ठीक है। तो वो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाके बाय कर सकते हो। और 20C में लेक्चर्स वगैरह भी मैं लेके आने वाला हूँ, रिवीजन लेक्चर वगैरह, जहाँ से आप बहुत अच्छे से पढ़ सको, दिसंबर 24 का एग्जाम आराम से क्लियर कर सको। और जून 25 में भी देना चाह रहे हो तो अब भाई कंटेंट अवेलेबल हो चुका है मार्केट में। जहाँ तक मेरे को पता था शायद 20C की बुक वगैरह भी अवेलेबल नहीं थी या फिर लेक्चर वगैरह नहीं मिले थे, जहाँ तक मुझे पता, मिल रहे होंगे तो मुझे नहीं पता। लेकिन अब हाँ, अगर तुम सोच रहे हो कि भाई PAPER 20 से हम लेना चाह रहे हैं, लेना चाह रहे हैं, ले लिया है हमने और हम पढ़ नहीं पा रहे हैं क्योंकि क्लासेस वगैरह अवेलेबल नहीं है, नोट्स वगैरह अवेलेबल नहीं है और टाइम भी नहीं है, तो आ जाओ भाई लोग, इस चैनल पे जुड़े रहो, चीज़ें आएंगी। 20C की बुक लॉन्च हो चुकी है, दिसंबर 24 के लिए, के लिए लेक्चर्स वगैरह भी आएंगे, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहाँ से बुक वगैरह आप ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, लेक्चर वगैरह आपको मिल जाएंगे, है ना। तो सब्सक्राइब करके रखो हमारे चैनल को, है ना, और थम्स अप दो, लाइक दो वीडियो को, है ना, और बेल आइकन को दबा के प्रेस करके रखो, दबा के रखो, प्रेस करके रखो, जो भी करना है, तो जिससे भाई वीडियोस वगैरह तुमको मिलती रहेंगी। और हाँ, एक चीज़ और, तो कोई भी डाउट है, कोई भी प्रॉब्लम है, तुम इस नंबर पे मेरे को WhatsApp कर सकते हो, नंबर दे रहा हूँ आपको, कोई भी क्वेरी है 20C से रिलेटेड, ठीक है, फिर और कुछ भी प्रॉब्लम, कोई समस्या आप कर सकते हो, मेरे को WhatsApp कर सकते हो, फ़ोन कर सकते हो, जो भी तुमको करना है कर सकते हो। 7999931761, ठीक है, 7999931761 मैं डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा, ठीक है। WhatsApp ग्रुप वगैरह की लिंक वगैरह डाल दूंगा, वहाँ से भी WhatsApp से कनेक्टेड रहो, इंस्टाग्राम टेलीग्राम सबसे कनेक्टेड रहो, मैं नीचे लिंक वगैरह डाल दूंगा, वो सब चीज़ें आप कर लो, ठीक है। तो PAPER 20C में अपना क्या रोड मैप होना चाहिए समझो। ये लोग क्या करते हैं भाई, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ रहे हैं, Sixty seventy percent direct question पूछते हैं। तो तुम क्या करो, या फिर तुम स्टडी मैट से पढ़ रहे हो, या फिर तुम मेरी बुक से पढ़ रहे हो, या फिर तुम्हारे खुद के नोट से, या फिर किसी और के नोट से तुम पढ़ रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, ये लोग क्या डायरेक्ट क्वेश्चन पूछते हैं सिक्सटी सेवेंटी परसेंट। तो तुमको क्या करना है, हेड पॉइंट हेड पॉइंट याद करना है, अंदर के कीवर्ड वगैरह भी याद करना होगा। क्यों? क्योंकि नंबर काट रहे हैं लोग, ठीक है। PAPER 20C में ये लोग नंबर काट रहे हैं, तो ऊपर का हेड पॉइंट प्लस अंदर का कंटेंट भी याद करना होगा, तो वो चीज़ याद करो, है ना। मैंने अपनी बुक में क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में चीज़ें दी हुई हैं, तो आसानी से तुम क्वेश्चन याद करो, आसानी से तुम आंसर याद करो, और जो जो कंटेंट मैंने दिया हुआ है पूरा लिख के आओ। अगर 4 मार्क का क्वेश्चन है, वैसे तो 7 मार्क्स का आने वाला है क्वेश्चन, ठीक है, 7 मार्क का क्वेश्चन आ रहा है तो 7 आउट ऑफ 7 तो आ जाएंगे, वो भी नहीं आया भाई 7 आउट ऑफ 6 आ जाएंगे, वो भी नहीं आया 7 आउट ऑफ 5 आ ही जाएंगे, एनी how आ ही जाएंगे, इससे बुरी कंडीशन नहीं करने दूंगा, ठीक है, क्योंकि मैंने वो कंटेंट पूरा दिया हुआ है जो मुझे देना था, जिसमें आंसर में जो तुम लिखोगे ना तो नंबर मिलेंगे, वो सारी चीज़ें मैंने दी हुई हैं और आएंगे यार, टेंशन मत लो, सब कुछ करेंगे, हो जाएगा, है ना। इस तरीके से तुम पूरा एक बार रटो, क्या करना है भाई, रटो, बहुत अच्छे से रटो, पहले तो समझ लो यार, कंसेप्चुअल क्लैरिटी ले लो, समझ लो, क्योंकि एमसीक्यू वगैरह आएंगे तो वो तुम आराम से कर सकते हो। फिर उसका तुमको कंटेंट पूरा दिमाग में डालना है, रटना है बैठ के, सारे कीवर्ड, सारे अपने हेड पॉइंट वगैरह रटना है, है ना, निमोनिक वगैरह बना के बनाओ, कुछ भी करके करो, बट करो। और एग्जाम में sixty seventy percent as it is आना है तो एज इट इज़ तुमको डायरेक्ट क्वेश्चन मिलेंगे, छाप देना, काम हो जाएगा। और, और एक आध शायद केस स्टडी भी आएगी, तो केस स्टडी आएगी तो बहुत टफ नहीं होगी वो, कंसेप्चुअल क्लैरिटी रखो चीज़ों की, है ना। मैं अपने लेक्चर जो लेके आने वाला हूँ उनमें कंसेप्चुअल क्लैरिटी भी होगी, कैसे याद करना है, क्या याद करना है, क्या याद नहीं करना है, वो सब चीज़ लेके आऊँगा, कीवर्ड्स, निमोनिक, सारी चीज़ें मैं लेके आऊँगा, तो वहाँ से भी चीज़ें तुमको समझ आएंगी, है ना। तो इस तरीके से तुम करो, आराम से करो, चिल्ड रहो, कोई भी दिक्कत है तुम मेरे से नोट्स लो मत लो, मेरे से क्लासेस, क्लासेस हो सकता है मैं यूट्यूब पर डालूँ नहीं डालूँ, मुझे कुछ भी नहीं पता, जो भी केस होगा देखेंगे, क्लासेस लो मत लो। लेकिन अगर तुमको लगता है यार हमको कुछ रोड मैप चाहिए, हमको कैसे पढ़ना है, क्या पढ़ना है, क्या नहीं पढ़ना है Entrepruneurship और स्टार्टअप में और बाकी सब्जेक्ट में भी कोई भी दिक्कत है, मेरे को बेझिझक कॉल कर सकते हो, मेरे को WhatsApp कर सकते हो, ठीक है। आप आराम से मेरे से डिस्कशन करो, कोई इशू नहीं है। देखो मैं भी आपके लिए बैठा हूँ कि तुम, मैं चाहता हूँ तुम लोग पास हो जाओ, हाँ, मैं चाहता हूँ तुम लोग क्लियर करो यार, तुम जल्दी से जल्दी CMA बनो, तो मैं आपकी हेल्प करने के लिए ही बैठा हूँ। मेरे को कभी भी फ़ोन करो, कभी भी WhatsApp करो, है ना। नहीं हो अवेलेबल तो मैं बाद में आपको कॉल बैक कर दूंगा, ठीक है। ये अपना सिनेरियो रहने वाला है, आपको हेल्प करूँगा मैं आपके एग्जाम में। चलो टेक केयर, बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ और कंटेंट के साथ। जब तक के लिए best of luck for your exam. अच्छे से पढ़ाई करो, अच्छे से फुल जोश के साथ आगे बढ़ो, है ना। और कोई भी दिक्कत हो आप मेरे से बातचीत कर सकते हो। चलो बाय बाय, टेक केयर।